हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो यस, हमारे पास एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है जो कि हम कहेंगे गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और बच्चों को मैम यहाँ पर ना डाउट होता है कि किस टाइप के क्वेश्चंस RRb हमसे पूछता है और यहाँ पर वो सिलेक्शन के कितने करीब है। तो एक बार मैम इसमें कुछ बताना चाहेंगे क्या?
गाइज ये जो सेशन है आपका, ये जो वीडियो है, ये स्पेशली हम इसलिए लेकर आए ताकि आप लोगों को एक आइडिया लग सके कि आप सिलेक्शन से कितनी दूर है। इसमें आज हम आप लोगों को लाइव दिखाएँगे वो Paper जो पहले हो चुका है। इसमें से सिर्फ टेन क्वेश्चंस हम आपको दिखाएँगे, जिसमें आपको ये देखना है इन टेन क्वेश्चंस में से आप कितना स्कोर कर पाते हैं। अगर टेन में से फाइव क्वेश्चंस आपने स्कोर किया तो ये समझना कि आप एवरेज स्टूडेंट से थोड़ी सी और आपको मेहनत करनी है और आपका सिलेक्शन इस साल पक्का है। और अगर आपका स्कोर फाइव प्लस आता है तो आपको हम कभी बैच लेने के बारे में नहीं बोलेंगे, आप सिर्फ प्रैक्टिस सेशंस लेना यूट्यूब से जो फ्री क्लासेस है। अब वो स्टूडेंट्स जिनके बिलो फाइव मार्क्स आते हैं तो आपको हम सजेस्ट करेंगे कि सबसे पहले अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर कीजिए, सबसे पहले आप सिलेबस कीजिए और ये सारी चीज़ें आपको कैसे और कहाँ से मिलेंगी वो हम आपको बताएँगे। तो चलिए सर चलते हैं सवालों की तरफ।
बिल्कुल मैम, तो यहाँ पर इनके लिए सबसे पहले Paper ओपन कर देते हैं जो कि एग्जामिनेशन में 2019 में पूछा गया था। तो ये Paper है आपका 28/5/2019 का, सुबह 9 बजे की शिफ्ट का। तो यहाँ पर मैम हम लोग जीके जीएस वाले क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं जीके जीएस वाले पार्ट में से कौन सा क्वेश्चन है। सो, इधर यहाँ पर एक question number, just a second, yes, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 है। ये वाला क्वेश्चन है, ये साइंस वाले पार्ट से, तो क्वेश्चन मैं ही ले लेता हूँ। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया वो क्वेश्चन है कि which of the following stimulates milk production after the child birth. तो यहाँ पर अब मिल्क के प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो आपके पास यहाँ पर जो नाम देख रहे हैं ये सारे के सारे हार्मोन्स हैं, राइट। अब यहाँ पर कौन सा ऐसा हार्मोन है which is helping in the stimulating of the milk. तो यहाँ पर जो हार्मोन है that is your prolactin. तो यहाँ पर पहले का आंसर होगा प्रोलैक्टिन। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है केमिस्ट्री वाले पार्ट से, तो ये क्वेश्चन भी मैं ही ले लेता हूँ। सो के टू एस ओ फोर जो केमिकल फॉर्मूला है ये किसके बारे में बता रहे हैं, एग्जैक्टली किसका केमिकल फॉर्मूला है, and we are aware of K two S O four. K क्या होता है? पोटेशियम। डेट मींस यहाँ पर जो आपसे बात करी जा रही है वो क्या है? Potassium sulphate. तो पोटेशियम सल्फेट यानी कि ऑप्शन नंबर ए। तो यहाँ पर आपके हो गए दो क्वेश्चंस। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और इसके बाद ये क्वेश्चन देखते हैं जीके जीएस वाले पार्ट में कौन से नंबर पे आता है। सो, अगला जो क्वेश्चन आया है ये अगेन मैम केमिस्ट्री वाले पार्ट से, तो उसको मैं ही ले लेता हूँ। सो क्वेश्चन है, a basic solution changes the colour of turmeric indicator from dash to dash. तो यहाँ पर अगर मैं टर्मरिक की बात करूँ यानी कि हल्दी की बात करूँ तो हम लोग जानते हैं कुछ ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं जैसे कि प्याज, अनियन या फिर क्लोव यानी कि लौंग, या फिर हम लोग अगर हल्दी की बात करें तो ये आपके वो इंडिकेटर्स हैं जो बताते हैं कोई भी चीज़ एसिडिक है या बेसिक है। तो ये जो बेसिक सॉल्यूशन की यहाँ से बात करी जा रही है तो हमसे कह रहा है ये टर्मरिक जो इंडिकेटर है ये किस कलर से किस कलर में चेंज होगा। तो हम जानते हैं हल्दी आपके पीले रंग की होती है, राइट। तो ये आपका कलर चेंज हो जाएगा येलो से रेड कलर में। तो यहाँ पे अगर आप लोगों का ए आंसर आया है तो बिल्कुल सही आंसर आया है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन यहाँ पर जो पूछा जा रहा है Let us सी वो कौन से पार्ट से होगा। यस, तो मैम यहाँ पर आपका क्वेश्चन है। So the question is here, which Indian state has Agartala as its capital?
Very easy question है ना। अगरतला किस भारतीय राज्य की राजधानी है, इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी? तो आप सभी जानते हैं इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी, त्रिपुरा इज द कैपिटल। तो बस हमारा यहाँ पे पर्पस ये कि हम आपको ये दिखा सके कि क्वेश्चंस का जो लेवल है वो क्या लेवल है, किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट साइंस, देखो साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना सर, ये आप अपना स्कोर नोट करते हुए चलना।
Yes, fourth question है राइट
क्वेश्चन नंबर ये फोर्थ है, which hormone protects the blood glucose from giving too low. तो सर एक्सप्लेन करने की बजाय हम बस बच्चों को बता देते हैं, है ना, कि आपके जो क्वेश्चंस का लेवल है वो कैसा, आप खुद यहाँ पे टेस्ट कीजिए कि कैसे क्वेश्चन है।
राइट राइट बिल्कुल। हम्म
क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, the white powder formed when magnesium ribbon burns is dash. Magnesium फीते के जलने पर जो सफ़ेद पाउडर होता है वो क्या होता है आपका। इसके बाद आपका एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, corner is written dash then central be written in that code. उस कोड वाला क्वेश्चन है कि इस कोड में इसको क्या बोला जाएगा, ये रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया आपका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें पूछा गया which hormone is released during emergency situation. Emergency की जब सिचुएशन आती है अचानक से आप एकदम हैरान हो जाते हैं, तो कौन सा हार्मोन जो है वो रिलीज होता है। ये सब क्वेश्चंस तो मुझे भी पता है, मुझे याद आ रहा है, मैंने पढ़े हुए हैं। When was the first battle of Panipat, ये देखो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत मतलब जीके जैसे क्वेश्चन तो बहुत ही बच्चों वाले क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट एंड एक क्वेश्चन नेक्स्ट आपका है, ये क्वेश्चन आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, तो इसको भी आप करके जरूर देखिएगा कि ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाते हैं कि नहीं, क्योंकि हमारे पास में जो क्वेश्चन है वो मिक्स फॉर्म में है। And the last question is which of the following is an alloy of copper and zinc. ये भी आपका साइंस का क्वेश्चन। देखो RRB JE में साइंस का वेटेज बहुत ज़्यादा है, तो दीपमणि सर आपको जब साइंस पढ़ा रहे होते हैं तो बहुत ध्यान से करो, क्योंकि साइंस अगर आप पार कर गए तो ये मान के चलो कि नॉन टेक में आपने बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। मतलब थर्टी का वेटेज है सर, है ना, थर्टी का वेटेज है, थर्टी मार्क्स आप छोड़ नहीं सकते हैं।
राइट बिल्कुल।
एंड फिफ्टीन मार्क्स में आपका जीके जीएस करंट अफेयर्स ये सारा आ जाता है। तो यहाँ पर ये जो टेन क्वेश्चंस हमने आपको दिखाए, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर किसी के बिलो फाइव मार्क्स आए हैं, जो क्वेश्चंस हमने दिखाए, पाँच क्वेश्चन भी अगर आप सॉल्व नहीं कर पाए तो गाइज मैं झूठ नहीं बोलूंगी, तो सच्चाई ये है कि आपका सिलेबस नहीं किया है आपने। सिलेबस अगर किया है तो आपने ध्यान से नहीं किया, आपके कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है। इट मीन्स कि आपको एक बार फिर से या नहीं किया है तो आपको सिलेबस कवर करना होगा। अब सिलेबस आपको कैसे करना है, कहाँ से करना है, इसके लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारी पूरी टीम आपको बेहतरीन तरीके से सिलेबस कराएगी। और हाँ, अभी बहुत अच्छा ऑफर भी आप लोगों के लिए आया हुआ है कि आप कहेंगे कि वाह मैम, दिल गार्डन गार्डन हो गया। तो चले सर बच्चों को लेकर चलते हैं अड्डा 247 की ऑफिशियल एप्लीकेशन पे, जहां पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि कैसे आपको ज्वाइन करना। अड्डा 247 गूगल क्रोम पे जाके टाइप करना और उसके बाद जो भी फर्स्ट वेबसाइट ओपन होगी उस पर जाके क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपके सामने एक पेज ओपन होगा, तो आपको सिंपली ऑल कोर्सेज पे जाना है। देन आपको अपना सेक्शन सेलेक्ट करना है, जैसे कि ए जे का सेक्शन। यहाँ से जब आप सेलेक्ट करते हैं देन आपको अपनी ब्रांच यहाँ से सेलेक्ट करनी है, ठीक है। सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, जो भी आपकी ब्रांच है। ब्रांच सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे एग्जाम यानी कि RRB JE, ये आपको मिलता है यहाँ पर। लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो कि मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी करते हैं। वो चाहते हैं कि मैम हम तो RRB JE के साथ साथ एसएससी JE की भी लाइव क्लासेस देखना चाहते हैं, इसके अलावा हम स्टेट AE JE का भी तैयारी साथ में कर रहे हैं। तो गाइज आप महापैक लीजिए। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स जो फॉलो करते हैं वो महापैक को फॉलो करते हैं, क्योंकि इसमें हर एक एग्ज़ाम की जो लाइव क्लासेस हैं वो आप देख सकते हैं। तो सर बताइए बच्चों को किस तरफ जाना चाहिए?
तो मैम अभी हम लोग RRB JE पर राइट
फिलहाल हम बात कर रहे हैं RRB JE की, तो बिल्कुल फिलहाल हम आपको देखो जो भी आपको लेना उस पर सिर्फ आपको क्लिक करना, चाहे वो महापैक हो चाहे वो RRB JE. क्लिक करने के बाद अभी RRB JE में जो अच्छा खासा डिस्काउंट आया हुआ है वो आप देखेंगे यहाँ पे। एक तो देखो नॉन टेक का बैच, Paper वन में आप जानते हैं कि सिर्फ और सिर्फ आपका नॉन टेक रहने वाला है Paper वन में। तो ये Paper वन का है सीबीटी वन के लिए। ये जो नया फ्रेश जो लाइव बैच आपका स्टार्ट हुआ है वो है निश्चय। देखो नाम भी हमने इसलिए रखा है कि हम निश्चय कर चुके हैं कि इस बार सिलेक्शन लेके रहेंगे। तो इस पे आप जस्ट जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो जितना अमाउंट इसमें दिखाया जा रहा है उतना आपको नहीं देना है, है ना। तो दीपमणि सर क्या इसमें डिस्काउंट मिलेगा?
मैम यहाँ पर जो ये वैल्यू दिखा रहे हैं ना फोर्टीन ट्वेंटी फोर, तो बच्चों को चाहिए मैक्सिमम डिस्काउंट, तो मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए वो सबसे पहले जाएंगे बाय नाउ पर, और यहाँ पर उनके पास दो कूपन कोड्स होंगे जिनमें से वो किसी भी एक का इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो सर आपका बताइए पहले।
तो वाई सेवन टू थ्री अगर ये कोड लगाते हैं, यानी वाई सात सौ तेईस, जैसे वो अप्लाई करेंगे तो उनको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट, ये हो जाएगा थर्टीन टेन।
सिर्फ थर्टीन हंड्रेड, वाओ, सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी है अभी के लिए, अभी के लिए। लेकिन जैसे ही जब तक ये वीडियो आप तक पहुंचेगी इसके अंदर डबल वैलिडिटी लग चुकी होगी।
राइट, बिल्कुल।
तो आप इसको ज्वाइन कीजिएगा। एंड दूसरा एक और कूपन कोड मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि अगर आप ज्वाइन करते Y seven seven four, Y seven seven four, इस पर भी आपको सेव मिलेगा। कोई भी कूपन कोड आप यूज़ कर सकते हैं। तो बता देते Y seven two three and Y seven seven four.
seven two three.
Okay, so discount के लिए आप एक बार थोड़ी सी देर में जब आप इसको ट्राई करेंगे तो आपको इसमें अलग uh, जो है वो एक डिस्काउंट, काफ़ी सारा डिस्काउंट इसमें आपको नजर आएगा। जब तक ये वीडियो अपलोड होगी, अपलोड होगी तब तक आपको ये डिस्काउंट की जानकारी मिल चुकी होगी। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ में। उम्मीद करते हैं इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही। कोई भी डाउट है तो कॉमेंट सेक्शन में पूछिएगा। Bye bye.